आपने डोंकी प्रोसेस के बारे में तो सुना ही होगा। हर साल हज़ारों लोग लैटिन अमेरिका से मैक्सिको और वहाँ से यूएस border क्रॉस करके इलीगली अमेरिका जाते हैं। इसमें उनका 30 से 40 लाख रुपए का खर्चा आता है और बीच में उनको माफिया और पुलिस से भी डील करनी पड़ती है। और कुछ लोगों को तो दो साल तक लग जाते हैं अमेरिका पहुँचते पहुँचते। उनको दस दस दिन जंगल में रहना पड़ जाता है बिना पानी और बिना खाने के। और काफ़ी लोगों की इसी बीच जान भी चली जाती है। india से जो लोग डोंकी प्रोसेस से जाते हैं, वे ज़्यादातर punjab, haryana, हिमाचल और यूपी से होते हैं, जिसका नाम ही गधों का प्रोसेस है, वो असल में होगा कैसा? और कुछ लोग तो इतना कुछ करने के बाद भी वापस डिपोर्ट हो जाते हैं।